दोस्तों, आप सभी का स्वागत है current affairs funda के यूट्यूब चैनल पर। SBI CLERK का एग्जाम 22 फरवरी को कंडक्ट हुआ, उसके बाद में 29 और 1 मार्च को, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप सभी के साथ कुछ स्टेट्स शेयर करना चाहूंगा और एक हम थोड़ा सा एक्सपेक्टेशन ये लगाएंगे कि क्या Cut Off हमें देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो आप पूरी वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि एक एक इंपॉर्टेंट चीज मैंने इस वीडियो में कवर किया है, ओके। अब सबसे पहले मैं आपको एक लास्ट ईयर का एक स्कोर कार्ड यहाँ पर दिखाना चाहूंगा, 2019 का। ये कोई मिस्टर एक्स हैं, इनका ये स्कोर कार्ड है। तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि कोई भी सेक्शनल Cut Off जो है वो आपकी यहाँ पर नहीं होती है, ओके। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि ओवरऑल जो आपके मार्क्स होंगे वही यहाँ पर देखने को आपको मिलेंगे और कोई भी सेक्शनल Cut Off का कोई फंडा यहाँ पर काम हमारा नहीं करता है, ठीक है। तो आप जैसा कि देख लो ये कौन सा स्टेट है, यहाँ पर मेंशन किया गया वेस्ट बंगाल के लिए अप्लाई किया था और इनको नंबर मिले थे 62 100 में से। कैटेगरी है ओबीसी, तो Cut Off जो ओबीसी की रखी गई थी 58.5 ये रखी गई थी और जो जनरल है इसकी Cut Off है 73.25, तो काफ़ी वेरिएशन है यहाँ पर, ओके। और ये वाली चीज़ आप यहाँ पर देख लो कि applied for regular vacancies and backlog vacancies, और इनका स्कोर जो है 62, इस वजह से इनका एग्जाम जो है ये क्वालिफाई हुआ और उन्होंने फेज 2 दिया, ठीक है। जून 2019 में आपका प्री हुआ था, ठीक है, बाकी अगस्त में मेंस हुआ। तो इससे हमें क्लियर कट ये पता चल गया कि कहीं पर भी कोई भी जो Cut Off है आपकी वो आपकी सेक्शनल नहीं है, ओवरऑल ही होगी, ठीक है। तो इतना तो आप यहाँ पर एक चीज़ जान गए होंगे। अब आगे सेकेंड फेज में ये बताने वाला हूँ कि किसी भी स्टेट में जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं उसकी 10 गुने लोगों को मेंस के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ पर लिखा है adequate number of candidates in each category as decided by the bank approximately 10 times the number of vacancies subject to availability will be shortlisted for the main examination from the list of all candidates arranged in descending order of aggregate marks score, ठीक है। ये चीज यहाँ पर कही गई है। तो मतलब 10 गुना लोगों को बुलाया जाएगा और उन लोगों को मेंस देना होगा। मेंस का पैटर्न आपका कुछ ये रहने वाला है। अब आ जाओ यहाँ पर क्या हो सकता है। देखो मेरा ऐसा मानना है कि कहीं ना कहीं पर Cut Off 66, 67 ये कुछ स्टेट में जाएगा, ठीक है, और कई स्टेट ऐसे होंगे जहां पर 70, 72, 71, ठीक है, इसके आसपास में हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। जो हिंदी मेजोरिटी लैंग्वेज जहां पर है वहां पर कहीं ना कहीं पर Cut Off आपकी ज़्यादा देखने को मिलेगी। जैसे अगर मैं कहूँ एक आपका हो गया मध्य प्रदेश, ठीक है, एक आपका हो गया यूपी, एक हो गया आपका बिहार, तो यहाँ पर जो Cut Off है वो आपको अच्छे फिगर देखने को मिलेंगे, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कहाँ पर कितनी वैकेंसी है। तो जैसे अगर आप देख लो गुजरात में टोटल वैकेंसी है 550, तो यहाँ पर 5500 लोगों को बुलाया जाएगा मेंस के लिए, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली, क्योंकि वैकेंसी का 10 गुना। तो आप यहाँ पर देखो अगर मैं लास्ट ईयर की तुलना करूं तो लास्ट ईयर जो Cut Off थी वो थी 65.50, ठीक है।
65.50 ये Cut OFF आपकी थी। तो इस बार क्योंकि यहाँ पर एलपीटी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, तो हिंदी के लोग ज़्यादातर अब नहीं कर पाते क्योंकि बहुत सारे लोग जब से फेल होने लग गए, गुजराती ना आए तो आप एलपीटी क्लियर नहीं कर पाओगे तो आपको दिक्कत होगी। तो बेटर यही है कि वहाँ पर काफ़ी सारे लोग जो है वहीं के लोग अप्लाई करते हैं, तो कहीं ना कहीं पर जो Cut OFF है उसमें रिडक्शन हमें देखने को ही मिल सकता है, ठीक है। तो हमेशा 65.50 ये इसकी लास्ट ईयर की Cut OFF थी। इस बार कहीं ना कहीं पर थोड़ा सा प्लस एक दो नंबर या आसपास इसी के रहने की संभावना लग रही है, ठीक है। इसके अलावा आ जाओ कर्नाटका बेंगलोर, यहाँ पर देखो 475 वैकेंसी है, सैंतालीस सौ पचास लोगों को बुलाया जाएगा। आगे आप देख लो मध्य प्रदेश, यहाँ पर 510 वैकेंसी है, तो इक्यावन सौ लोगों को लगभग मेंस के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूं तो 73.50 Cut OFF थी, तो कहीं ना कहीं पर इस बार भी हम अगर देखें तो 70 या फिर 72 इसके आसपास में एक आध नंबर का थोड़ा सा फर्क पड़ेगा, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि 2019 की तुलना में थोड़ा सा पेपर जो है वो टेढ़ा है, ठीक है। कुछ शिफ्ट में ये चीज़ें हमें देखने को मिली है, ओके, क्योंकि जैसा लोगों के रिव्यूज आए हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ। बाकी आपस में तो एक दूसरे में कोई एक ए पर्सन होगा वो यार बी से यही कहेगा कि तेरी शिफ्ट आसान थी, मेरी शिफ्ट तो बहुत टफ थी। वो इससे कहेगा भाई तेरी शिफ्ट टफ नहीं थी, मेरी टफ थी, तेरी इजी थी। तो यार ये चीज़ों के ऊपर आप ज़्यादा मत करो, ओके। मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं पर अगर कोई भी शिफ्ट टफ है या कोई शिफ्ट इजी है तो वहाँ पर एक ही चीज़ काम करती है, वो आपका क्या है, Normalization, ठीक है। Normalization होगा तो बहुत खतरनाक रहता है। कई सारे लोग अच्छे काफ़ी पेपर इजी आया, बहुत तगड़े अटैम्प्ट कर कर आते हैं, नंबर कम होते हैं, कई बार बाहर हो जाते हैं, ठीक है। कई ऐसे लोग होते हैं जो बिल्कुल सॉलिड अटैम्प्ट करके आते हैं फिर भी अंदर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें भी पैरेलल वर्क करती हैं। अब अगर आगे आ जाओ कुछ और, दिल्ली अगर आप देख रहे हो तो 143 सीट है यहाँ पर, 1430 लोगों को लगभग बुलाया जाएगा। यहाँ पर Cut OFF काफ़ी अच्छी जाएगी, ठीक है। अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूँ दिल्ली की तो 71.25 इतनी Cut OFF थी, ठीक है। और आप उत्तर प्रदेश देख लो और महाराष्ट्र देख लो, यहाँ पर 8650 लोगों को मेंस के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। महाराष्ट्र की अगर मैं बात करूं, ठीक है, देखो पहले मैं यूपी की बात करता हूं। लास्ट अगर मैं बात करूं लास्ट ईयर, तो उत्तर प्रदेश जो है यहाँ की जो Cut OFF थी वो भी सेवेंटीज़ के अराउंड में थी, ये थी 72.25, ठीक है, उत्तर प्रदेश की 72.25, ठीक है। और अगर आप देखोगे महाराष्ट्र, यहाँ की Cut OFF कम है, ये आपकी 62 63 नियर अबाउट दिखा रहा है, 62.25, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं, महाराष्ट्र में क्या है कि यहाँ की एलपीटी है, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ठीक है, मराठी लैंग्वेज, यहाँ पर क्या है हिंदी वाला सीन है। तो मैंने बताया ना जहाँ जहाँ पर हिंदी है वहाँ पर Cut OFF आपको अच्छी देखने को मिलेगी। केरला है, ठीक है, लक्षद्वीप है, केरला वगैरह में तो आप देख लो तीन सौ चौरानवे सीट है, ठीक है। और यहाँ पर जो लोगों को बुलाया जाएगा लगभग उनतालीस सौ चार हज़ार लोग नियर अबाउट बुलाए जाएंगे, ओके।
और जो डेटा है वो मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता दे रहा हूँ जितना मेरे पास है। बाकी हरियाणा अगर आप देखोगे तो इसमें 97 है, लगभग हज़ार लोग आसपास आएंगे। तेलंगाना में 3750, 3750 इतने लोगों को बुलाया जाएगा। इसकी Cut off भी नियर अबाउट वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, तो भाई 67, 68 इसके आसपास में रहने की संभावना लग रही है। ओके, तो ओवरऑल अगर टोटल वैकेंसी अगर मैं देखूं, ठीक है, तो ये सब कुछ मिलाकर ये आपकी बन जाती है 8000 वैकेंसी, ठीक है, जिसमें जनरल की 3447, ठीक है, बाकी ईडब्ल्यूएस इतनी, एससी इतनी, एसटी इतनी। देखो बहुत ज़्यादा फर्क आपको बता दूं जनरल ईडब्ल्यूएस में नहीं रहने वाला, हाँ ओबीसी में थोड़ा सा फ़र्क हो जाता है, ठीक है, लेकिन कई जगह पर क्या होता है कि ईडब्ल्यूएस में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क हमें देखने को मिल जाता है जहाँ पर नंबर ऑफ एप्लीकेंट ही कम होते हैं, ठीक है। तो अगर आपने ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनवाया था, आपने अप्लाई किया है, तो कहीं ना कहीं पर आपको एडवांटेज इसका जरूर मिलेगा, ठीक है। अब एक चीज़ और आ जाओ, जो हमने पोल कंडक्ट करवाया, ठीक है, हमने अपने यूट्यूब चैनल पर एक पोल कंडक्ट करवाया, उसमें बहुत सारे लोगों ने हिस्सा लिया। तो कुछ लोगों ने, लगभग 9-10 हज़ार लोगों ने अपने अपने फीडबैक दिए। इसमें कहा 61 टू 68 ये है 15% लोग, जो सबसे ज़्यादा है वो है 76 टू 84 वाले 33% लोग, ठीक है, 85 टू 92 ये है 20% लोग, और 69 टू 75 ये है 19% लोग, ठीक है। मैं कई हद तक जो नीचे के लेवल है इसको मैं अभी नहीं रीड आउट कर रहा हूँ, मैं ऊपर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो बिल्कुल पेपर 76, 78, 82 बनाने लायक था, कई शिफ्ट में लोगों ने बनाया, लेकिन इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं हो गया कि इतने ही नंबर की Cut off रख दी जाएगी। जो इंग्लिश का पेपर है ये टर्निंग पॉइंट दोस्तों होने वाला है, ठीक है, क्योंकि जितने भी लोग अगर इंग्लिश में जो अटेम्प्ट कर कर आते हैं तो उनको पूरे के पूरे नंबर नहीं मिल जाते क्वांट और रीजनिंग की तुलना में, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश में जो एक्यूरेसी है वो पूरी की पूरी नहीं होती। ओके, तो अगर आप यहाँ पर देखो क्वांट हो गया, रीजनिंग हो गया और इंग्लिश हो गया। अगर मैं बात करूँ, सपोज कर लो कि कोई ऐसा पर्सन है जो 84 अटेम्प्ट कर कर आया है, ठीक है, वो क्या कह रहा है कि मैंने 30 यहाँ पर अटेम्प्ट करे, ठीक है, और 30 मैंने यहाँ पर अटेम्प्ट किए, तो ये कितने हो गए, और यहाँ पर उसने 24 किए, ठीक है, तो कई हद तक उसको यहाँ यहाँ पर फुल मार्क्स मिल सकते हैं, ठीक है, लेकिन इस 24 में कुछ नंबर प्लस माइनस होंगे, तो यहाँ पर हो सकता है 18 हो जाए, हो सकता है 20 हो जाए, हो सकता है 16 हो जाए, ठीक है, तो ये चीज़ हमें देखने को दोस्तों मिलेगी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पर जो Cut off है वो मुझे लग रहा है कि जो 84 वाला वो तो काफ़ी अच्छा कैंडिडेट होगा, अगर उसने क्वांट रीजनिंग में 30-30 किए तो कहीं ना कहीं पर वो नंबर भी 78 टू 80 के नियर अबाउट में लेकर आएगा, तो उसकी Cut off की टेंशन तो नहीं है। लेकिन क्या ऐसा सारे के सारे कैंडिडेट के साथ होगा जिन लोगों को मेंस के लिए बुलाया जाएगा? मेजोरिटी के साथ ये चीज़ नहीं, क्योंकि Cut off जो है ना वो आप नीचे वाले कैंडिडेट से काउंट करो, ठीक है, उसमें जो लोग कंसीडर होते हैं वो नीचे से लिए जाते हैं, ठीक है, तो मेन जो ज़्यादा, ठीक है, वो आपके आ जाते हैं नीचे के साइड से, ठीक है। ऊपर के लोग यार Cut off का इतना मैटर नहीं करता, कोई बहुत टॉप क्लास का जो आ, है कैंडिडेट तो उसके लिए Cut off का सीन नहीं है, Cut off है एक मॉडरेट एवरेज कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना। तो मेरा ऐसा मानना है कि कहीं ना कहीं पर 69 टू 75 वाले लोग भी 76 टू 84 वाले लोग भी, ये लोग काफ़ी हद तक फाइट में रहेंगे। और ये पूरा का पूरा अगर मैं बात करूं, मेरा ऐसा मानना है कि 67 टू 72 73 तक Cut OFF जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। अब मैं कुछ यहाँ पर कमेंट्स लेना चाहूँगा। अब जैसे यहाँ पर उषा बोरोगांव, उषा ने कमेंट किया था, इन्होंने कहा था कि ट्वेंटी नाइन्थ को, उनतीस को जो सेकंड शिफ्ट है ये टफ थी, तो ठीक है। तो आपको क्या लग रहा है, ऐसा कुछ है? नीचे बताना कमेंट करके। देखो शिफ्ट टफ शिफ्ट आसान को भूल जाओ, ये चीज़ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है यार बहुत सारे लोग अपना अपना परसेप्शन देते हैं, वो कहते हैं यार ये शिफ्ट टफ है, ये शिफ्ट आसान है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। आप अपना हंड्रेड परसेंट पेपर में देकर आए हो, कंपेरिजन आप कर ही नहीं सकते किसी भी तरीके से। ऋषि का एक कमेंट मुझे बहुत शानदार लगा, जरूर मैं रीड करना चाहूंगा, ये इसी टफ और इसी चीज़ों से रिलेटेड है। इन्होंने कहा ये जो कंपेरिजन कर रहे हैं उनके लिए भाई और बहन एक ही शिफ्ट का पेपर दिए हो तो तुमको क्या पता कि दूसरा इजी था कि टफ था, और दूसरा बंदा बताएगा तो वो अपने हिसाब से ही कैलकुलेशन करके बताएगा, इसलिए आपको कंपेरिजन को बढ़ावा ना देना है, ठीक है। इसका इजी था उसका टफ था, जो दो, just do your best and believe in yourself, ठीक है। बहुत अच्छा क्लैपिंग, ठीक है, इनके लिए भाई अच्छे अच्छे शब्द लिख देना नीचे कमेंट में, काफ़ी अच्छे विचार हैं भाई के। तो ऋषि ने काफ़ी सही चीज़ लिखी है और काफ़ी लोगों ने अच्छे अच्छे कमेंट किए हैं कि भाई क्या क्या हो सकता है। मुझे ऐसा लग रहा है कि एक पर्सन है जिन्होंने लिखा है कि इनका कमेंट जरूर मैं लूँगा, नाम है सोनू ढोल। सोनू ने लिखा है भाइयों निराश होने की ज़रूरत नहीं है, Cut OFF जो है वो छियासठ से तिहत्तर के बीच में जाएगी, ठीक है, क्योंकि बहुत लोगों की इंग्लिश में एक्यूरेसी जो है नहीं होती। बिल्कुल ठीक है, मैं इनकी बात से 95% तक एग्री कर रहा हूँ, ठीक है, आपका कहना बिल्कुल ठीक है, हंड्रेड वाली प्रोबेबिलिटी नहीं रखेंगे, ठीक है, फिर तो वो श्योरिटी हो जाएगी। अभी ये केवल जस्ट एक स्पेकुलेशन है आप सब लोगों का। फिर रविंद्र जैन का कहना है कि इस बार एसबीआई का पेपर 2019 के मुकाबले थोड़ा सा टफ था, तो इन्होंने लास्ट ईयर पेपर दिया होगा, इस बार पेपर दिया है, तो कहीं ना कहीं पर अगर आपको लग रहा है थोड़ा बहुत प्लस माइनस है तो Cut OFF में भी यही चीज़ हमें देखने को मिलेगी, ठीक है। और महाराष्ट्र से 68 किए हैं जीवन बदलाव ने, तो टेंशन मत लो, ठीक है, रिजल्ट अच्छा देखने को मिलेगा, ओके। यहाँ पर पूजा रावत 22 फरवरी को 79 इन्होंने अटेम्प्ट किए हैं। और कुछ और भी कमेंट्स हैं। एक पर्सन विश्वजीत राव हैं, इन्होंने जैसा जो हमने पोल कंडक्ट कराया था ना, इन्होंने इस पोल के ऊपर एक कमेंट किया है, इनका भी पढ़ लेते हैं। इन्होंने लिखा है कि अरे दोस्तों पोल में मेंशन तो किया हुआ है कि बिलो 61 अटेम्प्ट कमेंट करें, आप लोग मोर देन वाले क्यों अपना अटेम्प्ट इनबॉक्स में डाल रहे हो, पोल तो है ना आपके लिए, देखिए क्या चाहते हो वही हुआ।
ठीक है, मतलब कोई बात नहीं। देखो कुछ लोग थोड़ा सा मतलब बहक जाते हैं या फिर कुछ उन्होंने वो भी कर दिया। मुझे ऐसा लग रहा है कि जो मेजॉरिटी है, देखो इसमें 61 टू 68 को मत ले जाओ, इसमें मे बी 68 वाला बंदा है, 67 वाला भी है, 66 वाला भी है, 65 वाला भी है, ठीक है। तो मैं ये कहूँगा कि ये पोल 100% सटीक वैल्यूएशन कर रहा है, बिल्कुल नहीं, क्योंकि आप देखो 22 फरवरी को एग्जाम हुआ और आपका 29 फरवरी को एग्जाम हुआ और 1 मार्च को एग्जाम हुआ, तो सबने किया है, किसी की शिफ्ट में कोई पेपर हुआ है, किसी का अलग शिफ्ट में हुआ है, सबने यहाँ पर पोल में काफ़ी लोगों ने हिस्सा लिया है, ठीक है। तो इस पर मत जाओ, लेकिन कहीं ना कहीं पर जो आंकड़े बताना चाह रहे हैं, पेपर कहीं ना कहीं तक कुछ शिफ्ट में बनाने लायक था, लोग 80 तक बनाकर आए हैं, बिल्कुल इस चीज़ को हम उनका सम्मान करेंगे और समझेंगे, लेकिन Cut OFF उनके अटेम्प्ट से डिसाइड नहीं होगी, Cut OFF डिसाइड आपके अटेम्प्ट से होगी 68, 67, 66 और 65 वालों से, ठीक है। तो अभी ज़्यादा चिंता मत करो और मैं ये कहूँगा कि अभी आप आगे मेंस की तैयारी करो, ऑल द बेस्ट, रिजल्ट बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। एक चीज़ आपको और कहना चाहूँगा, मेंस एग्जाम के लिए एक FREE MOCK TEST है, ठीक है, ये आप प्रैक्टिस मॉक का जरूर दें, इससे आपको काफ़ी कुछ आइडिया लग जाएगा कि पेपर का लेवल कैसा है, क्या क्या आप अटेम्प्ट कर रहे हो। नीचे मैं आपको लिंक भी दे दूंगा। और आप लोग क्या अपने विचार रखते हैं इस पोल के बारे में, ये जो Cut OFF स्पेकुलेशन है इसके बारे में आप क्या क्या सोचते हैं, क्या विचार रखते हैं, तो प्लीज़ नीचे कमेंट जरूर करें। मैं चाहता हूं कि आप लोगों का भी एक्टिव पार्टिसिपेशन हो हर एक वीडियो में और जाने कि आप लोग क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। तो थोड़े से आपके भी कमेंट्स आते हैं तो ऐसा लगता है कि यार कहीं ना कहीं पर आप क्या बोल रहे हैं और दूसरा बंदा क्या बोल रहा है, तो हम लोगों के अपने अपने बेसिक आइडियाज़ हैं वो भी आप, आपस में शेयर हो जाते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों का जरूरी रहना है, ठीक है। अगर मैं कोई वीडियो बना रहा हूँ, ओपन वीडियो है, सबके लिए है ये, तो अगर आप पेपर में पार्टिसिपेंट हैं, पेपर आपने दिया है, तो प्लीज़ नीचे अपने ओपिनियन को जरूर रखें और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें। जो लोग कहते हैं ना कि बहुत हाई Cut OFF जाएगी, उनको विद रीजन दो, कहो यार जो Cut OFF है वो ऐसा नहीं कि मतलब मैक्सिमम वाले बंदे के हिसाब से डिसाइड होती है, जो एवरेज अटेम्प्ट होते हैं उनके हिसाब से Cut OFF आपकी डिसाइड होती है, ठीक है। Normalization का फैक्टर बिल्कुल रहेगा, पेपर वेरिएंट शिफ्ट में हुआ है तो कहीं पर टफ कहीं पर है, वो कमीशन डिसाइड करेगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और अपने विचार नीचे आप कमेंट में जरूर रखें। थैंक यू। शेयर जरूर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों भाई बहनों के साथ।